Hello students, welcome to JE classes Meerut परिवार। मेरा नाम है मोनिका पाल और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं IMREE। तो हम बात कर रहे हैं यूनिट नंबर वन की, जो कि है टूल्स एंड नेसेसिटीज, और इसमें हम पढ़ रहे हैं आई ई रूल्स, यानी कि इंडियन इलेक्ट्रिसिटी के कुछ रूल्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए while doing the maintenance and repair work. तो जब भी आप अनुरक्षण का कार्य करें या मरम्मत का कार्य करें तो आपको इन नियमों को ध्यान में रखना चाहिए ताकि किसी तरह की दुर्घटना की स्थिति ना हो, और अगर दुर्घटना की स्थिति हो जाती है तो, तो भी क्या-क्या सावधानियां और क्या-क्या प्राथमिक उपचार आपको करने चाहिए वो भी इसमें बताए गए हैं। तो इस सीरीज में हम अभी तक रूल नंबर 43 तक कंप्लीट कर चुके थे, तो अभी पढ़ लेते हैं रूल नंबर 44 क्या है। तो ये है वैद्युतीय झटका खाए हुए व्यक्ति की चिकित्सा के संबंध में सावधानियां। तो हमने बताया था कि अगर आप रिपेयर मेंटेनेंस वर्क करते हैं और उस समय किसी वजह से सावधानियां पूरी करते होने के बावजूद भी अगर कोई दुर्घटना हो जाती है और किसी व्यक्ति को इलेक्ट्रिक शॉक लग जाता है, किसी तरह की एक्सीडेंटल सिचुएशन आ जाती है, तो उस समय क्या फर्स्ट एड आपको लेनी चाहिए, क्या प्राथमिक उपचार आपको करने चाहिए, ये नियम बताता है। प्रत्येक जनरेटिंग स्टेशन या फिर हम किसी स्विच स्टेशन या किसी भी हम, अ, इंडस्ट्री की बात करते हैं तो वहां पर फैक्ट्री एक्ट 1948 के सेक्शन 2 के क्लॉज में ये कहा गया है, क्या कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति को, अ, किसी तरह का electrical शॉक लग जाता है तो क्या करना चाहिए। हिंदी, अंग्रेजी तथा जिले की स्थानीय भा-, परि-, भाषा में, परिभाषा नहीं है भाषा, इसको आप करेक्ट कर ले प्लीज। तो, अ, जो वहां पर यानी हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लिखा होना चाहिए, साथ ही साथ वहां की जो भी लोकल लैंग्वेज है, आप जानते हैं अगर किसी आप पर्टिकुलर जिले से हैं, जैसे अगर हम यूपी की बात करें, इंडिया में पर्टिकुलर एक डिस्ट्रिक्ट यूपी की बात कर रही हूँ मैं, प्रदेश की, सॉरी एक स्टेट की, और यूपी स्टेट के अंदर भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट है, तो आप देखेंगे हर एक डिस्ट्रिक्ट की, हर एक जिले की अपनी कुछ स्थानीय भाषा होती है, तो स्थानीय भाषा में भी नोटिस लगा होना चाहिए और साथ साथ हिंदी और अंग्रेजी दोनों में लिखा होना चाहिए कि वैद्युत के झटके से बीमार के जो व्यक्ति है उसके उपचार के संबंध में क्या-क्या सावधानियां होनी चाहिए, वो पब्लिक प्लेस पे लगाई जानी चाहिए। यह सावधानियां अगर इंस्पेक्टर चाहे तो अन्य किसी भी जगह पर लगवा सकता है जहां विद्युत का प्रयोग होता है। तो जहां भी, अ, ऐसी जो हमारे प्लेसेस है which are related to electrical work, जो हमारे वैद्युत कार्य से संबंधित है, जो कि हमारे सार्वजनिक स्थान है, वहां पर यदि किसी व्यक्ति को इस तरह की, अ, स्थिति में पाया जाता है, यानी उसको वैद्युत झटका लग जाता है या किसी तरह की ऐसी दुर्घटना की स्थिति बन जाती है, तो प्राथमिक उपचार से संबंधित जो जो सावधानियां वो उसको पता होनी चाहिए, वहां पे चस्पा कर देनी चाहिए, चिपका देनी चाहिए। उस अधिकारी के निरीक्षण करने पर जिसे राज्य या केंद्र सरकार इस संबंध में नियुक्त करे, सावधानियों की प्रतिलिपियों उस मूल्य पर जो राज्य या केंद्र सरकार निश्चित करे देनी होगी।
तो मैंने बताया था, हालाँकि इलेक्ट्रिसिटी का जो कंसर्न होता है ये हमारा अधीन होता है राज्य सरकार के अंतर्गत, यानी स्टेट गवर्नमेंट इसे लुक आफ्टर करती है। तो स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी किसी एक इंस्पेक्टर को, किसी एक अधिकारी को नियुक्त करती है, तो उस अधिकारी को इन सावधानियों की प्रतिलिपि जो है प्रॉपर रेट पर या उचित मूल्य पर जो भी राज्य या केंद्र सरकार ने निर्धारित की है उसे ये प्रोवाइड करनी होगी। प्रत्येक जनरेटिंग स्टेशन में घिरे हुए सब स्टेशन या फिर हमारे स्विच स्टेशन या अगर किसी इंडस्ट्री की बात करते हैं या किसी मकान जिस पर यह नियम लागू होता है का स्वामी इस बात की संतुष्टि कर लेगा कि उसके सारे कर्मचारी उपनियम में लिखी सावधानियों को समझते हैं और उनका प्रयोग करते हैं। तो अगर किसी इंडस्ट्री की बात करें, सब स्टेशन की बात करें, किसी जनरेटिंग स्टेशन की बात करें या किसी स्विचिंग सब स्टेशन की बात करें, तो वहां पर जितने भी कर्मचारी हों, जितने भी कार्य करने वाले व्यक्ति हों, उनको इन सारी सावधानियों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। रूल नंबर 45 देख लेते हैं। नियम 45 हमारा क्या कहता है? सावधानियां जिनको उपभोक्ता, स्वामी, विद्युत के ठेकेदारों, विद्युत कर्मचारियों और सप्लायर को अपनाना या करना चाहिए। तो ये नियम बताता है कि अगर कोई ओनर है, सप्लायर है, डिस्ट्रीब्यूटर है या यूजर है या कोई भी ऐसा कर्मचारी है जो कि इलेक्ट्रिसिटी वर्क करता है, उसको इन सामान्य नियमों की जानकारी होनी चाहिए। तो नियम 45 कुछ सावधानियों कह लीजिए, कुछ जानकारियों के बारे में बताता है जिनको हर एक व्यक्ति को पालन करना चाहिए। कोई भी विद्युत की अगर इंस्टॉलेशन है जिसका काम, जिसमें सुधार सुधारबद्ध करना हो, बदली करनी हो, मरम्मत करना हो, एडजस्टमेंट करना हो, अतिरिक्त साधारण कामों के जैसे कि बल्ब, पंख, पंखे हमारे फ्यूज, स्विच और कम वोल्टेज के जितने भी घरेलू चीज़ें हैं यानी डोमेस्टिक अप्लायंसेस हैं जिनमें हम electrical इंस्टॉलेशन की दक्षता या कैरेक्टर पर प्रभाव नहीं पड़ता है, स्वामी या उपभोक्ता के भवन पर या उसके द्वारा और राज्य सरकार से मान्य प्रा-, मान्यता प्राप्त या प्रमाण पत्र पाए हुए व्यक्ति के निरीक्षण में किया जाएगा। लेकिन यानी ये कह रहा है कि जो हमारे डोमेस्टिक अप्लायंसेस हैं या हमारे जितने भी ऐसे कार्य हैं, घरेलू कार्य, घरेलू सर्किट में लगे हुए जितने भी हमारी चीज़ें हैं, एसेसरीज हैं जो कि लो वोल्टेज पर है, उनका निरीक्षण उसी व्यक्ति को करना चाहिए जो कि राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो, जिसको प्रमाण पत्र मिला हो या केंद्रीय राज्य सरकार द्वारा उसकी नियुक्ति की गई हो। लेकिन शर्त यह भी है कि केंद्रीय सरकार के द्वारा या उसके कामों के संबंध में और तेल के क्षेत्रों और रेलों में विद्युत लगाने का जहां तक संबंध है, केंद्र सरकार और दूसरी स्थिति में राज्य सरकार गजट में सूचना निकालकर कुछ कामों को कुछ विशेष शर्तों के साथ इस प्रतिबंध से स्वतंत्र कर सकती है कि केवल राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त ठेकेदार से ही करवाए जाए। मैंने कहा था ना, यानी यहाँ पर ये बात कह रहा है कि कुछ चीजों में, कुछ जो हमारे जैसे कि रेलवे में भी इलेक्ट्रिसिटी का यूज होता है, आपको पता है इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन बहुत बड़ा एप्लीकेशन है हमारा इलेक्ट्रिसिटी का। तो ऐसे कुछ क्षेत्र हैं जो कि केंद्र सरकार के अधीन नहीं आते बल्कि किसके, राज्य सरकार के अधीन ही आते हैं। तो मैंने बताया मोस्ट ऑफ द केसेस में विद्युत कार्य जो है यानी इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड चीजें हमारा कौन देखता है, राज्य सरकार ही देखती है।
कोई भी इंस्टॉलेशन यानी कोई भी संस्थापन जो है उसका काम जो नियम एक का उल्लंघन करके किया गया है किसी भी सप्लायर से के काम से जोड़ा नहीं जाएगा, यानी नियम वन का पालन करना बहुत जरूरी है। उपनियम एक की शर्तें किसी तेल के क्षेत्र, खान, रेलवे, किसी सरकार या उसके भाग पर उस दिनांक से लागू होगी जो केंद्रीय या राज्य सरकार गजट में सूचना निकालकर सुनिश्चित करे। यानी ये जो नियम है ये विशिष्ट क्षेत्रों में तब लागू होगा जब राज्य सरकार इसको सुनिश्चित करेगी। नियम नंबर 46 यानी नियम 46 क्या कहता है? ये कहता है उपभोक्ता के जो इंस्टॉलेशन है उनका समय समय पर निरीक्षण व परीक्षण किया जाने किया जाना चाहिए। मैंने बताया कि जो हमारे प्रोवाइडर होते हैं वो कंज्यूमर हाउस पर बहुत सारी एसेसरीज, बहुत सारी चीज़ें लगाते हैं, तो उनका टाइम टाइम पर इंस्पेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ किसी संस्थापन को सप्लायर की सप्लाई प्रणाली से पहले जो जोड़ा जा चुका है उस संस्थापन का निरीक्षण और परीक्षण यानी टेस्टिंग और इंस्पेक्शन टाइमली किया जाना चाहिए। इस समय में पाँच साल से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। निरीक्षण व परीक्षण या तो इंस्पेक्टर करेगा या सप्लायर, जैसा कि राज्य सरकार आज्ञा दे। तो स्टेट गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग जो भी या तो इंस्पेक्टर आएगा चेकिंग करने, उसका उसकी टेस्टिंग करने कि जो भी एसेसरीज या जो भी चीज़ें हमारे कंज्यूमर हाउस में लगी हैं, सप्लायर ने जो प्रोवाइड किया है, वो ठीक ठाक अवस्था में काम करते रहे, सही दशा में हो, उनमें किसी तरह की कोई समस्या ना आए, क्योंकि अगर वो सही दशा में काम नहीं करेंगी, उनको प्रॉपरली चेक नहीं किया जाएगा, तो वो भी फॉल्ट का कारण बन सकती हैं या किसी तरह की एक्सीडेंटल सिचुएशन का कारण बन सकती हैं। जबकि केंद्र सरकार या राज्य सरकार सप्लायर को इंस्टॉलेशन का निरीक्षण एवं परीक्षण करने की आज्ञा दे तो वह संस्थापन की स्थिति की सूचना इंस्पेक्टर से स्वीकृत फॉर्म पर उपभोक्ता को देगा और उसकी प्रतिलिपि निरीक्षक के पास भेजेगा। तो अगर राज्य सरकार निरीक्षण करने की आज्ञा देती है तो वो क्या करेगा, इंस्टॉलेशन की जो सारी जानकारी है और उसकी कॉपी इंस्पेक्टर को भेजेगा। इस निरीक्षण और परीक्षण का शुल्क केंद्र सरकार निश्चित करेगी और उपभोक्ता को अग्रिम रूप में देना पड़ेगा। अगर इस टेस्टिंग का या किसी तरह का कोई वो फॉल्टी कंडीशन में पाए जाते हैं तो जो उपभोक्ता है कंज्यूमर, उसको उसका चार्ज देना पड़ता है और वो चार्ज कौन तय करती है, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट तय करती है। अगर नोटिस में कोई दी गई समय सीमा के भीतर उपभोक्ता शुल्क जमा नहीं करता है, जो भी चार्ज है उसको जमा नहीं करता है, इंस्पेक्टर की बार बार चेतावनी देने पर, तो सप्लाई काट दी जाएगी। सप्लायर को आवश्यकता से अधिक विद्युत कटने के एक सप्ताह के पहले उपभोक्ता को अपने कार्य की सूचना पत्र द्वारा देगा। यानी फिर क्या होगा, जो सप्लायर है उसको एक लेटर भेजेगा, नोटिस भेजेगा, और अगर वो नोटिस को एक हफ्ते तक कुछ उस पर एक्शन नहीं लेता तो उसकी सप्लाई काट दी जाएगी। उपभोक्ता प्रत्येक समय अपने संस्थापन को खतरे से सुरक्षित दशा में रखने तक का उत्तरदायित्व लेगा। ये हमने बताया था कि जो भी इंस्टॉलेशन सप्लायर द्वारा हमारे कंज्यूमर को प्रोवाइड की जाती है तो कंज्यूमर का भी उत्तरदायित्व बनता है, यानी कंज्यूमर की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि कंज्यूमर उस इंस्टॉलेशन का ध्यान रखे कि जो इंस्टॉलेशन है वो हमारी सही दशा में कार्य करती रहे। ठीक है, अब वैद्युत शक्ति सप्लाई लाइन और ऊर्जा के प्रयोग के संबंध में कुछ शर्तें हैं। अभी तक जो हमने पढ़ी ये तो हमने मशीनों के रखरखाव, संस्थापन इनके बारे में बात की। अब हमने जैसे कि आपने पढ़ रखा है कि हमारा Electrical Engineering की अगर बात करें तो वहाँ हमारे तीन इंपॉर्टेंट स्टेप आते हैं। क्या? पहला जनरेशन यानी इलेक्ट्रिसिटी का जनरेट करना, उसको उसका जनन करना। दूसरा उसका संचरण और वितरण यानी ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन, और तीसरा आता है यूटिलाइजेशन। ठीक है, तो तीन इंपॉर्टेंट स्टेप होते हैं, जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, और तीसरा हमारा होता है यूटिलाइजेशन। तो ऊर्जा का जो उपयोग है उसके संबंध में कुछ सामान्य शर्तें बताई गई हैं, जिसमें नियम नंबर सैंतालीस पहला नियम है, वो कह रहा है उपभोक्ता के संस्थापन का परीक्षण किया जाना चाहिए। शक्ति सप्लाई करने का प्रार्थना पत्र प्राप्त होने पर और सप्लाई का संयोजन देने या छह महीने बाद दोबारा सप्लाई देने से पहले सप्लायर प्रार्थना पत्र देने के लिए इंस्टॉलेशन का निरीक्षण और परीक्षण उपभोक्ता को दी जाने वाली सप्लाई के प्रत्येक पॉइंट पर करेगा। यानी विद इन सिक्स मंथ, छह महीने के अंदर अंदर जो सप्लायर है वो क्या करेगा, इसकी जांच करेगा, जो इंस्टॉलेशन प्रोवाइड की गई है उसका क्या करेगा, टेस्टिंग और इंस्पेक्शन करेगा। अगर इस परीक्षण के परिणाम से, यानी जो भी टेस्ट किया गया इसका रिजल्ट ये आता है कि सप्लायर को ये विश्वास हो जाए कि संस्थापन से खतरा पैदा हो सकता है, तो वह प्रार्थना पत्र देने वाले को एक सूचना पत्र देगा यानी नोटिस देगा और उनसे उन परिवर्तनों को करने का कहेगा जिसके कारण का, जिसके कारण से जो आपके संस्थापन है वो सुरक्षित हो जाए। तो अगर किसी वजह से उन इंस्टॉलेशन में कोई फॉल्ट मिलता है, कोई कमी आती है, तो क्या करेगा, एक नोटिस भेजेगा अपने कंज्यूमर को। ठीक है, संयोजन देने से पहले लीकेज ना होने देने के संबंध में सावधानियां, यानी कनेक्शन प्रोवाइड करने से पहले सप्लायर किन किन चीजों का ध्यान रखेगा। अपने काम के साथ उपभोक्ता के भवन, उसके संस्थापन या मशीनरी को उस समय तक नहीं जोड़ेगा, यहाँ जोड़ेगा है यानी कनेक्ट करेगा, जब तक कि उसको पूर्ण विश्वास ना हो जाए कि जोड़ करते समय जो तो आ, क्या है, एक बटे पांच हजारवें हिस्से से अधिक लीकेज धारा नहीं होगी। अगर उपनियम एक की शर्तों के अनुसार सप्लायर संयोजन देने से इनकार करता है तो वह प्रार्थना पत्र देने वाले को लिखित सूचना देगा कि जिसमें कनेक्शन ना दे पाने के कारण होंगे। मान लीजिए आप इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन लेना चाहते हैं तो एक आप एप्लीकेशन देते हैं आपके जो भी सर्विस प्रोवाइडर है उसको कि मैं आपके यहाँ से कनेक्शन लेना चाहता हूँ, और अगर सप्लायर जो है वो ये सुनिश्चित कर लेता है कि लीकेज धारा का मान बहुत अधिक है, क्षरण बहुत अधिक है, तो वो कनेक्शन देने से इनकार कर सकता है, बशर्ते उसको उसका रीजन यानी उसका कारण प्रार्थना पत्र के साथ मेंशन करना पड़ेगा।
उपभोक्ता के भवन पर लीकेज, अगर सप्लायर का निरीक्षक को यह विश्वास हो जाता है या विश्वास करने के लिए कारण हो कि उपभोक्ता प्रणाली में कहीं लीकेज हो रहा है जिससे सप्लायर या अन्य व्यक्तियों को हानि पहुंच सकती है या खतरा पैदा हो सकता है, तो उपभोक्ता को उसकी सूचना देगा। ये वही है, लीकेज से रिलेटेड है, क्षरण से रिलेटेड है कि अगर इंस्पेक्टर या जांच करने वाला जो व्यक्ति है उसको ये विश्वास हो जाता है कि जो कंज्यूमर हाउस है उसमें लीकेज है, क्षरण है, तो वो क्या करेगा, उसकी जानकारी देगा और निरीक्षण और परीक्षण भी करना चाहता है फर्दर। अगर यह सूचना पत्र दिए जाने के बाद उपभोक्ता अपने संस्थापन के निरीक्षण या परीक्षण के लिए उचित सुविधाएं नहीं देता है, अगर उपभोक्ता के संस्थापन के एक बटे पांच हजारवें भाग से अधिक क्षरण धारा जारी है, तो अगर सप्लायर चाहे तो निरीक्षण के निर्देश दे तो उपभोक्ता के इंस्टॉलेशन में विद्युत देनी बंद कर सकता है, यानी सप्लाई काट सकता है। क्यों काट सकता है कि हो सकता है किसी तरह की दुर्घटना की स्थिति बन जाए तो वहां सप्लाई प्रोवाइड कराना सेफ नहीं है, तो सप्लायर चाहे तो सप्लाई को कट कर सकता है। मगर ऐसा करने के पूर्व उपभोक्ता को 24 घंटे से पहले नोटिस देना आवश्यक होता है और पुनः सप्लाई देना जब तक शुरू नहीं करेगा जब तक उसको जो इंस्पेक्टर है यानी निरीक्षक उसको यह पूरी जानकारी ना हो जाए कि लीकेज किन कारणों से हो रहा है। ठीक है, नियम नंबर 50 देख लेते हैं। रूल नंबर 50 क्या कहता है, उपभोक्ता की सप्लाई जो है कंज्यूमर सप्लाई से रिलेटेड है। सप्लायर किसी भी उपभोक्ता को उस समय तक वैद्युत सप्लाई नहीं देगा जब तक कि, यानी कुछ कंडीशन है। मैंने कहा ना कि जो कंज्यूमर है वो एक एप्लीकेशन डालता है, प्रार्थना पत्र डालता है कि भाई मुझे कनेक्शन चाहिए, लेकिन कनेक्शन की कुछ शर्तें होती हैं। क्या है, एक उचित लिंक्ड स्विच या सर्किट ब्रेकर जो कि आवश्यकता के अनुसार क्षमता हो उसकी, यानी सही कैपेसिटी का हो, और धारा को भेजने और काटने यानी कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करने के योग्य हो, सप्लाई शुरू करने के पॉइंट के पास, लेकिन उसके बाद जैसा कि नियम अट्ठावन में बताया गया है ना लगा दिया गया जिस तक आसानी से पहुंच हो सके और इंस्टॉलेशन में आने, आने वाली सप्लाई को काटा जा सके। यानी जो कंज्यूमर है, भाई ये कॉमन सी बात है पर ये रूल में लिखी हुई सारी चीजें, जो कंज्यूमर होता है वो लिंक्ड स्विच प्रोवाइड कराता है और प्रोटेक्शन के लिए दुनिया भर के अपने कटआउट और वो सब लगाता है कि जिसकी वजह से अगर किसी वजह से दुर्घटना की स्थिति बन जाती है तो स्विच की सहायता से तुरंत ही क्या कर सके, सप्लाई को आप काट सके। यंत्र, यह यंत्र इन यंत्रों के अतिरिक्त होगा जो कि विभिन्न परिपथों या मशीनों पर कंट्रोल करने के लिए लगाए गए हैं। शर्त यह है कि जहां सप्लाई का पॉइंट और उपभोक्ता की मशीन एक दूसरे के पास हो, वहां सप्लाई शुरू करने के पॉइंट के पास ही लगाया गया एक ही लिंक्ड स्विच या सर्किट ब्रेकर इस नियम को पूरा करने के लिए उचित समझा जाएगा। यानी हो सकता है कई मशीनें लगी हो, लेकिन एक अगर केवल एक लिंक्ड स्विच है या कोई सर्किट ब्रेकर लगाया गया हो तो वो सही रेटिंग का हो, उसका सही सिलेक्शन किया गया हो, प्लस वो कैपेबल हो कि जो हमारी मशीनें हैं वो मुख्य सप्लाई से आसानी से उसको कट कर सके। एक उपयुक्त क्षमता का लिंक्ड स्विच या सर्किट ब्रेकर पूरे लोड को धारा भेजने व काटने के लिए ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी साइड पर लगाया जाएगा जहां हाई वोल्टेज इंस्टॉलेशन लगाई गई हो। ठीक है, प्रत्येक सर्किट को अधिक धारा आ जाने पर, ये चारा नहीं धारा है, ठीक है, इसे करेक्ट कर लीजिए। अगर ओवर current आ जाती है, यानी अधिक धारा यानी अति धारा का केस है ये ओवर current का, तो अधिक धारा आ जाने से सुरक्षित रखने के लिए इनमें काफी ब्रेकिंग कैपेसिटी को सर्किट ब्रेकर या कटआउट लगाया जाना चाहिए। मैंने बताया नॉर्मली प्रोटेक्शन के लिए हम कटआउट या सर्किट ब्रेकर एमसीबीज लगाते हैं, आपने सुना होगा। तो ये सब क्या करते हैं, ओवर current और शॉर्ट सर्किट से हमें प्रोटेक्शन देते हैं। तो ये कह रहा है कि ओवर current से प्रोटेक्शन देने के लिए सर्किट ब्रेकर या कटआउट लगाए जाने चाहिए और ये ऐसे स्थानों पर लगाए जाएंगे या इस तरह के बने होंगे कि अधिक गर्म हो जाने पर भी उनमें चिंगारी का भय या चटकने का भय ना हो, कोई डर ना हो, ऐसा ना हो कि जब ये ऑपरेट करे तो इनमें स्पार्क प्रोड्यूस हो। कई बार स्पार्क मैंने बताया भयानक रूप ले लेती है, भीषण आग लग जाती है, तो इनमें किसी तरह की स्पार्किंग नहीं होनी चाहिए या ये क्रैक ना हो जाए हाई टेम्परेचर पर, ठीक है, ताकि पिघलकर जमी हुई धातु को आसानी से बिना भय के निकाला जा सके। तो ये कुछ हमारे जनरल नियम हैं, ठीक है। किसी भी मोटर या दूसरों को दी जाने वाली सप्लाई, एक लिंक स्विच, ये मोटर की भी बात कर रहा है, जो भी हमारे वहां पर लिंक स्विच लगा होना चाहिए, सर्किट ब्रेकर लगा होना चाहिए, ताकि मोटर या मशीनों को आसानी से कंट्रोल किया जा सके। आपने देखा होगा आपकी जो मेन सर्किट बोर्ड है, मेन जो स्विच बोर्ड जहां पर एनर्जी मीटर आपका लगा होता है, वहां पे आप बड़े-बड़े कटआउट लगाते हो। इसके अलावा आप क्या लगाते हो वहां पर, जो मेन आपकी एमसीबी होती है वो भी लगी होती है। लेकिन जो हमारे सब सर्किट्स होते हैं, यानी आपके घरेलू परिपथ के अंदर भी अगर आप देखेंगे अपने रूम के सर्किट की देखें तो वहां भी एमसीबी लगी होती है। जैसे नॉर्मली अगर हम बात करें हैवी लोड में एसी, आज एयर कंडीशनर बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, तो एयर कंडीशनर को भी तुरंत टर्न ऑन टर्न ऑफ करने के लिए या फॉल्टी सिचुएशन में या किसी तरह से उसको तुरंत ऑफ किया जा सके, अगर ओवर current की सिचुएशन आती है, ऑटोमेटिकली ऑपरेट हो जाती है एमसीबी आपकी, तो उन सब प्रोटेक्शन के लिए भी ये लगाई जाती है। तो ये सेम बात मोटर के लिए भी कह रहा है, सभी इंसुलेटिंग मटेरियल को उनके प्रस्तावित प्रयोग को ध्यान में रखते हुए चुनाव किया जाएगा और उनकी यांत्रिक दृढ़ता इस काम के लिए काफी होगी। इस तरह होगा कि इससे वैद्युत रोधन गुणों पर गर्मी, सर्दी और नमी का कोई प्रभाव ना पड़े। यानी ये कह रहा है जो इंसुलेटिंग मटेरियल हो प्रॉपर कंडीशन में हो, बढ़िया हो, और इंसुलेटिंग मटेरियल का सिलेक्शन काम को ध्यान में रखते हुए किया जाना चाहिए और इंसुलेटिंग मटेरियल ऐसा होना चाहिए उस पर टेम्परेचर का, वेदर का, केमिकल का कोई प्रभाव ना पड़े। इसकी बहुत सावधानी रखी जाएगी, कोई भी लाइव पार्ट इस, इस तरह बाहर नहीं निकले हो जिससे किसी तरह का खतरा उत्पन्न हो, है ना, जिससे किसी तरह का क्या हो, खतरा उत्पन्न हो। तो लाइव पार्ट जो है हमारे वो प्रॉपरली कवर्ड होने चाहिए जिससे किसी को कोई नुकसान ना होने पाए, ठीक है। उसके बाद आगे देख लेते हैं, वैद्युत सप्लाई का या वैद्युत शक्ति का प्रयोग करने वाला व्यक्ति वह उपभोक्ता अपने इंस्टॉलेशन का इस तरह इस तरह से ध्यान रखेगा कि प्रत्येक समय उपनियम की पाबंदी होती रहे और उपभोक्ता हर संभव कोशिश करेगा कि वैद्युत शक्ति सप्लायर सप्लाई कर रहा हो उस भवन में लगे हुए सप्लायर के यंत्र व विभागीय लाइनों में सप्लायर के अतिरिक्त और कोई व्यक्ति छेड़छाड़ नहीं करता है। यानी जो इंस्टॉलेशन सप्लायर ने प्रोवाइड की है उनका कंज्यूमर को ध्यान रखना है, ये भी ध्यान रखना है कि उन इंस्टॉलेशन के साथ कोई और अन्य बाहर का व्यक्ति छेड़छाड़ ना करे। इसका अधिकार केवल सर्विस प्रोवाइडर के पास या कह लीजिए सप्लायर के पास ही होता है। नेक्स्ट, उपभोक्ता हर विधि से इस बात की जांच कर लेगा कि जहां कहीं भी विद्युत किसी सप्लायर द्वारा दी जा रही हो वह सप्लायर के बिना कोई भी व्यक्ति सप्लाई लाइन और सप्लायर के यंत्रों जो भी वहां पर लगाए गए हैं उससे कोई छेड़छाड़ कोई व्यक्ति ना करे। ठीक है, ध्यान रखना है उसको इस चीज का। उसके बाद नियम नंबर 51, नियम इक्यावन देख लेते हैं। मध्यम ऊंची व बहुत ऊंची वोल्टता संस्थापन पर लाग-, लागू होने वाली शर्तें। यहाँ ये बात कर रहा है कि जितनी भी हमारी ऐसी लाइनें हैं जो कि मीडियम, हाई और वेरी हाई वोल्टेज की हैं, यहाँ पर कुछ हमें एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस की है, कह लीजिए अतिरिक्त सा-, सावधानियों का ध्यान रखना पड़ता है। जहाँ मध्यम ऊंची या बहुत ऊंची वोल्टता को प्रयोग में लाया जा रहा हो, स्थानांतरण की जा रही हो या कन्वर्ट किया जा रहा हो, वहाँ क्या-क्या शर्तों का ध्यान हमें रखना चाहिए। यानी जहाँ भी medium voltage, high voltage, extra high voltage को या तो आप ट्रांसफर कर रहे हो, कंज्यूम कर रहे हो, यूज में ला रहे हो या उसका किसी तरह से कन्वर्जन कर रहे हो, तो समस्त चालकों यानी ओवरहेड कंडक्टर की अगर हम बात करें उनको छोड़कर पूरी तरह धातु के केसिंग या कैपिंग में बंद होनी चाहिए। क्योंकि जब हम ओवरहेड कंडक्टर की बात करें, ओवरहेड कंडक्टर हमारे बेयर कंडक्टर होते हैं, नहीं कंडक्टर जो हमारे विदाउट इंसुलेशन होते हैं। बट अगर हम ओवरहेड कंडक्टर को छोड़ दें तो उसके अतिरिक्त जितने भी कंडक्टर हैं वो प्रॉपरली किसी एनक्लोजर में बंद होने चाहिए, धातु की केसिंग या खोल में बंद रखा जाना चाहिए उनको, जो कि यांत्रिक और वैद्युत क्रम पर कंटिन्यूअस लंबाई के होंगे और उनके टूटने फूटने से अच्छी तरह उन्हें सुरक्षित रखा जाएगा, जब तक कि चालक ऐसे स्थान पर ना लगे हों जहां केवल योग्य और शिक्षित व्यक्ति ही जा सके। इस तरह लगाए या सुरक्षित किए जाए जिससे निरीक्षक को पूर्ण विश्वास हो कि कोई भय नहीं होगा। देखिए ओवरहेड कंडक्टर में तो हमारे कंडक्टर बेयर कंडक्टर होते हैं, लेकिन और जगह अगर हमारे कंडक्टर हैं जो कि मीडियम वोल्टेज, हाई वोल्टेज या एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज के हैं, तो वहां पर ये ध्यान रखना चाहिए कि ये जो हमारे कंडक्टर हैं ये प्रॉपरली एक एनक्लोजर में बंद हो, जिनको किसी तरह का किसी तरह की कोई यांत्रिक क्षति ना पहुंच सके। और इंस्पेक्टर इस चीज को इंश्योर करेगा कि जो ये कंडक्टर हैं ये प्रॉपरली बंद हो ताकि किसी को कोई नुकसान ना हो सके। सब धातुओं का काम जो संस्थापन से संबंध रखता है, इनमें संस्थापन बंद है या जिस पर निर्भर है, अतिरिक्त उसके लिए चालक के रूप में काम में लाना अगर निरीक्षक उचित समझे तो अर्थ किया जाएगा। तो हमने अभी पहले भी बात की थी, तभी अभी भी बता रहे हैं कि हम क्या करते हैं, mechanical प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए क्या करते हैं, मेटेलिक शेथ प्रोवाइड करते हैं, यानी उस पर बाहरी धातु का आवरण चढ़ाते हैं। तो ये धातु का आवरण जो है ये भी क्या होना चाहिए, भू से संपर्कित होना चाहिए। प्रत्येक मेन स्विच बोर्ड पर निम्नलिखित शर्तें लागू होंगी। जो हमारा मेन स्विच बोर्ड होता है, मुख्य स्विच बोर्ड जो होता है किसी भी सर्किट में, उस पर क्या-क्या लागू होनी चाहिए शर्तें। स्विच बोर्ड के सामने कम से कम एक मोटर एक मीटर चौड़ाई का साफ स्थान छोड़ा जाना चाहिए, यानी ऐसा ना हो कि बिल्कुल वो धूल मिट्टी या कचरे वाले स्थान पर हो, साफ सफाई वहां पर होनी चाहिए, क्योंकि ये जो डस्ट पार्टिकल या ये जो गंदगी है ये भी कई बार फॉल्ट का कारण बन जाती है।
अगर स्विच बोर्ड के पीछे लगे व खुले संयोजन या फिटिंग भी है तो स्विच बोर्ड के पीछे स्थान या 0.229 मीटर से कम होगी या 0.762 मीटर से अधिक चौड़ाई की होगी। यह चौड़ाई अटैचमेंट या चालक से बाहर निकले हुए भाग से नापी जाएगी। यानी अगर स्विच बोर्ड के पीछे कनेक्शन लगे हैं, कोई फिटिंग लगे हैं, तो वहां भी पीछे गैप होना चाहिए। ऐसे ना हो कि जैसे आपने कभी देखा हो स्विच बोर्ड जो है वो थोड़ा उठा हुआ होता है। पहले तो लकड़ी के बॉक्स यूज होते थे, तो क्या होते थे वो थोड़े गहराई में होते थे, यानी बिल्कुल दीवार से चिपके हुए नहीं होंगे, जो भी एसेसरीज हैं वो थोड़ी दूरी पर होंगी। अगर स्विच बोर्ड के पीछे 0.76 मीटर से अधिक है तो स्विच बोर्ड के किसी दूसरे सिरे की तरफ से आने का मार्ग 6 फुट ऊंचाई तक बिल्कुल साफ होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा यदि सप्लायर को इस विषय का प्रार्थना पत्र दिया जाएगा कि वह किसी इंस्टॉलेशन में सप्लाई शुरू करे तो वह सप्लाई देना उस समय तक देना शुरू नहीं करेगा जब तक कि उसे पूरा विश्वास ना हो जाए कि उपभोक्ता पिछले नियम का पालन कर रहा है कि नहीं। ठीक है, जहां कोई सप्लायर मीडियम वोल्टेज की पावर सप्लाई का यूज करना चाहता है वो उस, उस समय तक नहीं करेगा जब तक ऐसा करने की सूचना वो निरीक्षक को ना दे दे। ठीक है, इसके अलावा अगर सप्लाई दिए जाने के बाद किसी भी समय सप्लायर को विश्वास हो जाता है कि इस नियम के, यानी जो हमने उपभाग की बात करी 102 की, तो इस उपभाग में जो शर्तों का पालन नहीं किया जा रहा है तो उपभोक्ता और इंस्पेक्टर को लिखित सूचना देगा। जो हमारा कंज्यूमर है वो इंस्पेक्टर को नोटिस देगा, उसमें दिखाया जाएगा कि किस तरह नियम का पालन नहीं हो रहा है और इंस्पेक्टर चेतावनी देगा कंज्यूमर को, और अगर वो चेतावनी को नहीं मानता है तो क्या होगा, सप्लाई को काट दिया जाएगा। क्लियर। नियम नंबर 52 देख लेते हैं, रूल नंबर 52 ये हमारे डिफेक्ट्स के संबंध में है, यानी अगर कोई दोष हो जाता है, अगर कोई उपभोक्ता यह समझता है कि सप्लायर सप्लाई देने या रिकनेक्शन देने से इस आधार पर बिना कारण मना कर रहा है, यानी कोई रीजन ही नहीं है। जैसे मैंने बताया कि जो सप्लायर है उसके पास पूरे अधिकार होते हैं कि अगर कंज्यूमर यानी उपभोक्ता जो है उसके पास सही कंडीशन नहीं है इंस्टॉलेशन लगाने की तो वो मना कर सकता है सप्लाई देने से। लेकिन अगर कोई सही कारण नहीं है, कोई ठोस कारण नहीं है, तो क्या है वो मना कर रहा है तो संस्थापन में दोष, अगर इंस्पेक्टर या उसकी सहायता के लिए एक नया अधिकारी संतुष्ट हो जाता है कि संस्थापन में वो दोष नहीं है जिनकी सप्लायर को शिकायत है, तो वह लिखित आज्ञा देगा और उसके बाद सप्लायर उपरोक्त कारण पर सप्लाई देने से इनकार नहीं कर सकता। यानी अगर इंस्पेक्टर ने जांच कर ली और कोई ऐसा ठोस कारण नहीं मिलता तो सप्लायर को फिर कंज्यूमर को सप्लाई देनी पड़ेगी। ठीक है, कोई परीक्षण जिसको करने के लिए उपनियम एक के अधीन प्रार्थना पत्र दिया गया है, ठीक है, अगर कोई परीक्षण के लिए किसी ने एप्लीकेशन दी है तो प्रार्थना पत्र मिलने के एक सप्ताह के अंदर ही वो टेस्ट करना पड़ेगा। नियम सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास के अधीन दिए जाने वाले जितने भी नोटिस हैं, यह अधिनियम जो है वो एंडोर्स किया जाएगा, उस पर भी लागू होगा। क्लियर।
नियम नंबर 54 देख लेते हैं। नियम नंबर 54 क्या कहता है? ये कंज्यूमर यानी उपभोक्ता को दी जाने वाली सप्लाई की वोल्टता की घोषणा, यानी कंज्यूमर जो है वो कौन सी वोल्टेज को बेयर कर रहा है। देखिए जब हम कंज्यूमर की बात करते हैं तो हमारे पास वेराइटी ऑफ कंज्यूमर होते हैं, कुछ हमारे डोमेस्टिक कंज्यूमर होते हैं और कुछ हमारे इंडस्ट्रियल कंज्यूमर। डोमेस्टिक कंज्यूमर जो है वो नॉर्मली जैसे आप और हम, हम हमारे घरों में जो सप्लाई आ रही है वो कैसी है, लो वोल्टेज सप्लाई है। लेकिन जब हम इंडस्ट्री की बात करते हैं, इंडस्ट्रियल एरिया की बात करते हैं, तो वहाँ पर मीडियम और हाई वोल्टेज का यूज़ किया जाता है। तो ये जो सप्लायर होते हैं अलग-अलग वोल्टेज पर अलग-अलग कंज्यूमर को सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। तो उपभोक्ता की लिखित सम्मति या केंद्र सरकार की पिछली स्वीकृति के बिना सप्लायर सप्लाई शुरू होने के पॉइंट पर, जैसा कि नियम में बताया था अभी हमने कि निम्न या मध्यम वोल्टता होने के कारण पाँच प्रतिशत से ऊंची वोल्टता के कारण बारह प्रतिशत से अधिक घटने या बढ़ने नहीं देगा। यानी जो भी मीडियम वोल्टेज या हाई वोल्टेज उसको प्रोवाइड की गई है तो उसमें कुछ वेरिएशन होता है। मैंने आपको बताया था कि जो जो भी हमारी रेटेड वोल्टेज है उससे कितनी कम या ज़्यादा पर आप उसको प्रयोग कर सकते हैं। तो पाँच प्रतिशत वोल्टता के कारण पाँच प्रतिशत से ऊंची वोल्टता के कारण बारह प्रतिशत से अधिक बढ़ने या घटने पर नहीं देगा। यानी अगर वोल्टेज में वेरिएशन बारह परसेंट से ज़्यादा है तो वो उसको अलाउ नहीं करेगा, स्वीकृति नहीं देगा। साथ ही साथ जिस वोल्टेज पर वो प्रयोग कर रहा है वो वोल्टेज भी मेंशन की जाएगी कि इस वोल्टेज पर कंज्यूमर उसका यूज कर रहा है, और उससे अधिक वोल्टता पर अगर प्रयोग करता है जो कि पाँच प्रतिशत या बारह प्रतिशत से अधिक है, उसकी स्वीकृति सप्लायर नहीं देगा। ठीक है, तो ये कुछ हमारे नियम थे जो कि इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल्स है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा और आप इन रूल्स को एंजॉय भी कर रहे होंगे, क्योंकि ऐसे रूल्स हैं, हालांकि है तो बहुत सारे, बहुत लंबी कहानी है, रूल्स हमें बहुत सारे पढ़ने हैं इसमें, लेकिन ये रूल्स ऐसे हैं जो हर एक electrical इंजीनियर को पता होने चाहिए, क्योंकि ये प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा काम आते हैं और साथ ही साथ IMREE subject में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो इन नियमों को इसी तरीके से कंटिन्यू करेंगे अगली क्लास में। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।